आज हम बनाने वाले हैं यहाँ पर दोस्तों डीसी प्रोटेक्शन short circuit, ठीक है, जो कि यहाँ पर डीसी में जो भी हम लोग आउटपुट में लेते हैं तो कभी कभार ऐसा होता है कि आपस में जो है कि शॉर्ट हो जाता है तार, ठीक है। तो वो क्या होता है कि शॉर्ट लग जाता है। जैसा कि ये देखिए, ये मेरा डीसी सप्लाई है। तो कभी-कभी होता क्या है कि मान लीजिए हम लोग कोई भी आउटपुट में इससे सप्लाई लिए और ये अगर अटैच हो जाता है तो ये पीछे का जो वायर है, ठीक है, ये अगर पतला है तो कभी-कभी तो ये गर्म सा हो जाता है, मुलायम सा हो जाता है, ठीक है। और अगर ये तार अगर हेवी है और अगर ज़्यादा पतला है तो फिर तो ये जल के ख़त्म हो जाएगा। और अगर ये तार अगर हेवी है, हेवी में है आपको, तो होता क्या है कि अगर बैटरी से सप्लाई आ रहा है तो यहाँ तो फिर बैटरी यहाँ पर ख़राब हो जाता है, और या तो फिर अगर सप्लाई से आ रहा है तो सप्लाई यहाँ पर कुछ ना कुछ वहाँ पर ख़राबी हो जाता है। तो आज हम वही बनाने वाले हैं। जैसा कि मान लीजिए आप यहाँ से आउटपुट में ले लीजिएगा और ये अटैच भी हो जाता है इस तरीक़ा से, तो कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। यानी कि ना ही आपका बैटरी ख़राब होगा और ना ही आपका सप्लाई ख़राब होगा जहाँ से आप इसको आउटपुट ले रहे हैं। तो चलिए देखिए, इसको बनाने के लिए हम क्या क्या यहाँ पे यूज किया है वो चीज़ आपको दिखाते हैं। तो ये एक यहाँ पर रिले हमने यूज किया है, ठीक है, और दो इंडिकेट के लिए हमने यहाँ पर एलईडी यूज किया है। आप चाहें तो इसको ना भी यूज कर सकते हैं, लेकिन करिएगा तो आपको समझ में आएगा। एक हमने पुश स्विच यूज किया है और एक रजिस्टर जो कि एलईडी का प्रोटेक्शन के लिए बस, और यहाँ पर कुछ भी नहीं है। तो चलिए इसका कनेक्शन यहाँ पर शुरू करते हैं। काफ़ी सिंपल सा सर्किट है दोस्तों यहाँ पर। तो चलिए अभी हम इसको जोड़ लेते हैं, किस तरीक़ा से करना है बिल्कुल भी आप यहाँ से अच्छे तरीक़ा से आप देखिएगा। तो एक छोटा सा एक वायर का हम यहाँ पर टुकड़ा ले रहे हैं दोस्तों। तो सबसे पहले इन दोनों को यहाँ पर हम कनेक्ट कर देंगे। तो इन दोनों को यहाँ पर हम पहले कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है। कुछ इस तरीक़ा से हमने इसको कनेक्ट कर दिया है। तो अभी ये ये जो स्विच है दोस्तों, ये पुश स्विच, इसका कनेक्शन भी सिंपल है। बस एक में यहाँ पर हम इसको लगा देते हैं और ये जो एक है, ये जो रिले का जो कॉमन पॉइंट है यहाँ पर लग जाएगा, ठीक है। अभी ये एलईडी जो है, एलईडी में आपको अपना माइनस प्लस देख लेना है कौन सा है। तो हमने जो कट करके रखा है ये मेरा प्लस पॉइंट है, दोनों का हमने कट करके रख लिया है, ठीक है। और दो कलर के यहाँ पर ले रहे हैं, ये मेरा रेड है और ये मेरा ग्रीन है, ठीक है। आप यहाँ पर कोई भी अलग कलर का ले सकते हैं। तो वैसे देखने में दोनों वाइट है दोस्तों, लेकिन आप देख लीजिएगा आपका कौन सा रेड है और कौन सा ग्रीन है। तो हमने यहाँ पर देख लिया है कि मेरा में कौन सा रेड है और कौन सा ग्रीन है। और एक एलईडी को हम यहाँ पर कर लेते हैं कुछ इस तरीक़ा से।
ठीक है, तभी ये दोनों जो प्लस है दोस्तों ये बीच में आ चुका है, तो इन दोनों का भी आपस में यहाँ पर जोड़ लेते हैं। और जैसा कि हमने आपको बताया ये रजिस्टर लिया है यहाँ पर प्रोटेक्शन के लिए, तो इसको हम यहाँ पर जोड़ लेते हैं। ठीक है, और ये जो इसका जो पॉइंट ये जो बचा दोस्तों, तो इसको हम डायरेक्ट यहाँ पे कर लेते हैं कुछ इस तरीक़ा से। ठीक है, आपको यहाँ पर दिख रहा होगा अच्छे तरीक़ा से। ठीक है, अभी चलिए इसका इनपुट और आउटपुट का कनेक्शन करते हैं, जो कि जहाँ से हम इसको इनपुट कराएंगे दोस्तों वो और आउटपुट का कनेक्शन करते हैं। तो ये रहा इसका दोस्तों, ये जो रेड कलर का एक वायर हम ले रहे हैं, तो यहाँ पर क्या है कि इनपुट और आउटपुट दोनों यहीं से जाएगा। तो आउटपुट के लिए हम कुछ इस तरीक़ा से एक वायर ले ले रहे हैं, दोनों को यहाँ पर आपस में हम यहाँ पर जोड़ लेते हैं ताकि यहाँ पर जोड़ने में सुविधा हो। ठीक है, चलिए इसको हम कुछ इस तरीक़ा से जोड़ लेते हैं दोस्तों। इसको हम यहाँ पर सोल्ड कर देंगे। ठीक है, तो ये इसका हो गया इनपुट पॉइंट, और ये जो हमने यहाँ पर छोड़ी छूट गई, इसको अच्छे से यहाँ पर हम सोल्ड कर लेते हैं। चलिए अभी बिल्कुल भी अच्छे से हो गया है। तो ये तो इसका हो गया आउटपुट, और ये जो छोटा वाला है ये इनपुट हो गया। तो आउटपुट को हम उस साइड कर लेते हैं और ये इसका इनपुट हो गया है। ठीक है, अब चलिए इसका जो माइनस पॉइंट है वो यहाँ पर हम सोल्ड कर लेते हैं। तो एक ये वाला हम ले रहे हैं, तो इसका माइनस पॉइंट है, तो आप यहाँ भी दे सकते हैं, यहाँ भी देख सकते हैं। तो हम चलिए यहाँ पर बीच में इसको सोल्ड कर लेते हैं। चलिए यहाँ पर जो हमने इसको है बीच में यहाँ पर सोल्ड कर लिया है। अभी जो इसका इनपुट है दोस्तों माइनस, तो वो जो रहेगा आपको यहाँ पर रहेगा। ये जो कॉमन पॉइंट है तो कॉमन में इनपुट रहेगा। तो चलिए कॉमन में हम यहाँ पर इनपुट दे देते हैं।
तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों करीब से, ठीक है, बिल्कुल भी आपको यहाँ पर क्लियर दिख रहा है दोस्तों। ये हमने जो इसका एनओ पॉइंट है, एनओ से यहाँ पर कॉइल पे जोड़ा है और इसी से बीच में एक आउटपुट निकाल दिया है। यहाँ से आ गया है ये स्विच, यहाँ आ गया है कॉमन पर, और जस्ट यहाँ पर जो है कॉइल का पॉइंट है, यहाँ से हमने रजिस्टर के लिए दे दिया है प्लस पॉइंट, और एक इनपुट हो गया है, एक आउटपुट के लिए चला गया है। और जो एनसी पॉइंट है यहाँ से एक हमने रेड कलर का लिया है, एक ग्रीन कलर का, ठीक है। तो कनेक्शन यहाँ पे कंप्लीट है। चलिए यहाँ पर सप्लाई हम देते हैं। तो सप्लाई हम यहाँ पर 12 वोल्ट यहाँ पर सप्लाई दे रहे हैं दोस्तों, जो कि अपने पावर सप्लाई से यहाँ पर दे रहे हैं। तो अभी इसको हम टेस्ट भी आपको कराएंगे। तो ये रहा इसका माइनस पॉइंट, ठीक है, और ये इसका रहा प्लस पॉइंट, ठीक है। तो अभी क्या है कि यहाँ पर ये इंडिकेट कर रहा है। चलिए इसका आउटपुट में हम यहाँ पर चेक करते हैं। तो ये इसका आउटपुट में ये चिमटा है, ये माइनस है। तो चलिए माइनस में हम माइनस यहाँ लगा दिया है, और ये रहा प्लस दोस्तों, ठीक है। तो ये प्लस में अभी देखिए शायद यहाँ पर थोड़ा दूर हो चुका है। तो अभी देखिए यहाँ पर जो है कि कुछ भी यहाँ पर नहीं जल रहा है आउटपुट में इसका, ठीक है, आउटपुट में कुछ भी। तो ये जो पुश स्विच आप देख रहे हैं दोस्तों यहाँ पर, इसको हम एक बार सिर्फ प्रेस करना है आपको, ठीक है, एक बार। तो अभी देखिए यहाँ पर ग्रीन इंडिकेट यहाँ पर कर चुका है और वहाँ पर आउटपुट में लाइन चला गया है। तो यहाँ पर ये आउटपुट में लाइन आ गया है दोस्तों। अब चलिए इसको क्या करते हैं, यहाँ पर देखिए ये ग्रीन इंडिकेट अभी कर रहा है, ठीक है। अभी मान लीजिए कि यहाँ पर शॉर्ट होता है, ठीक है। अभी ये मान लीजिए आपस में इसको इस तरीके से हम शॉर्ट करते हैं, तभी देखिए यहाँ पर रेड इंडिकेट कर चुका है, ठीक है। अब देखिए रेड यहाँ पर हो चुका है। फिर से इसको प्रेस करते हैं, ग्रीन हो गया है। चलिए इसके यहाँ पर शॉर्ट लगाते हैं, ये देखिए। तो यहाँ पर एक चीज़ आप ध्यान दीजिएगा दोस्तों, चलिए यहाँ पर थोड़ा सा हम इसको लोड देके देखते हैं, ठीक है। इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं ताकि ये ज़्यादा दूर यहाँ पर ना जाए दोस्तों। तो इसको चलिए हम कुछ इस तरीक़ा से छोटा कर लिया। अब थोड़ा करीब में है, आपको यहाँ पर दिखता होगा। तो चलिए इसको हम यहाँ पर एक लगा दिया है और इसको प्रेस करते हैं, तभी ये लाइट मेरा यहाँ पर ऑन हो चुका है, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पर लोड के लिए हम क्या कर रहे हैं दोस्तों, एक यहाँ पर मोटर ले रहे हैं, ठीक है। कितना लोड ये ले सकता है वो हम देखते हैं, क्योंकि मेरा इनपुट जो सप्लाई है वो तो अच्छा खासा यहाँ पर लोड लेगा, लेकिन ये जो कट कर रहा है वो चीज़ भी आपको यहाँ पर क्लियर बताना और क्लियर दिखाना मेरा काम है। तो चलिए यहाँ पर हम मोटर को यहाँ पर लगाते हैं। तभी देखिए मोटर को हमने जैसे ही लगाया ये कट कर दिया है, ठीक है। चलिए एक बार फिर से देखते हैं, शायद झटका लगने के कारण कट कर सकता है दोस्तों, क्योंकि ये मोटर जो है झटका देता ही है यहाँ पर। तो फिर से यहाँ पर ट्राई करते हैं, फिर यहाँ पे कट कर चुका है। चलिए फिर से कोशिश करते हैं, या तो इसको भी लगा देते हैं इसी में दोस्तों, उसका बाद जो है कि प्रेस करते हैं, क्या ये चलता भी है या फिर नहीं चलता है, क्या कि जो भी है आपका क्लियर होना चाहिए।
तो अभी देखिए ये बंद हो जा रहा है। चलिए कोशिश करते हैं इसको चलाने के लिए ताकि ये चल जाए। तो अभी ये बंद हो जा रहा है दोस्तों। थोड़ा सा इसको इनपुट बढ़ा के देखते हैं क्या इफेक्ट यहाँ पर पड़ता है, क्योंकि जो भी यहाँ पे क्लियर दिखा रहे हैं, एक चीज़ यहाँ पे क्लियर है दोस्तों, इस तरीका का बॉल हम जला रहे हैं तो अच्छा खासा यहाँ पर जल रहा है, ठीक है। एलईडी वगैरह जलाइएगा अच्छा सा जलेगा। इससे यानी कि इससे अगर कुछ अच्छा खासा एम्पियर में आप लोड में अगर आउटपुट लेना चाहिएगा दोस्तों तो यहाँ पर जो है कि नहीं होगा, ठीक है। ये चीज़ आपको हम बता दिया। चलिए वोल्टेज अभी हमने बढ़ा के रखा है, ठीक है, वोल्टेज बढ़ा दिया है। अभी देखते हैं कि यहाँ पर क्या इफेक्ट पड़ता है, इस पर चलता भी है या फिर नहीं चलता है। तो देखिए यानी कि यहाँ पे क्लियर हो चुका है दोस्तों। अगर इसमें वोल्टेज को बढ़ाइएगा तो यहाँ पर जो है कि आउटपुट में ये एम्पियर के हिसाब से जो है कि लोड लेगा, वोल्टेज अगर कम रहेगा तो लोड नहीं लेगा, ठीक है। ये चीज़ आपको यहाँ पे क्लियर हो चुका है। लेकिन ये क्या है कि शॉर्ट प्रोटेक्शन के लिए बहुत ही बेस्ट किट है। चलिए अगर वीडियो जरा सा भी अच्छा लगे तो लाइक जरूर से कीजिएगा और कहाँ से है किस एरिया से है कमेंट जरूर से कीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, और चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे लोग वीडियो देखते हैं सब्सक्राइब करने भाई सब्सक्राइब करने से आप ही का फ़ायदा है क्योंकि हर तरीका का यहाँ पर सर्किट और प्रोजेक्ट हम लाते रहते हैं जो कि बहुत आपको काम में आ सकता है। चलिए मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।